हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम कर रहे हैं आपके जो पार्टनर हैं UNKI DEEP FEELINGS क्या हैं, उनके इमोशंस क्या हैं, डीपली आपके पार्टनर आपके लिए क्या फील करते हैं, उनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं, इमोशंस क्या हैं, वो हम आज की इस रीडिंग में देखेंगे। ठीक है, तो ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव होगी, टाइमलेस रीडिंग होगी और हर किसी के लिए होगी, हर एक जोडियक साइन के लिए होगी और हर जेंडर सेक्स के लिए होगी। ओके, तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। आप अपने पार्टनर को याद करो, आंखें बंद करो और अपने पार्टनर को विजुअलाइज करो। विजुअलाइज एंड आप उनको अफर्मेशन दो कि आप उनका वेट कर रहे हो और आपके पार्टनर आपके लाइफ में जल्दी से जल्दी वापस आ जाएं, आप ये चाहते हो। ठीक है, तो आप उनको जल्दी से जल्दी वापस पाने के लिए अफर्मेशन करो कि आप मेरी ज़िंदगी में वापस आ गए हैं और मैं बहुत खुश हूँ आपके लिए और हम दोनों काफ़ी खुश हैं एक दूसरे के साथ, क्योंकि हम दोनों एक दूसरे के लिए बने हैं। ठीक है, चलिए डिवाइन हमें गाइड करें, डिवाइन हमें गाइड करें, मेरे व्यूवर्स, मेरे व्यूवर्स के लिए मुझे गाइड करें। ओके, मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की true feelings क्या है, डीप फीलिंग्स। एम्परर की एनर्जी आई है। डीप फीलिंग्स क्या है? The world, king of pentacles, four of swords, eight of pentacles, knight of swords. Bottom of the deck है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स। ओके, ठीक है। सो, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके जो पार्टनर है ना आपके साथ, देखिए इनका और आपका कनेक्शन मैं जहाँ तक देख पा रही हूँ the emperor की एनर्जी है। सो यस, आपके पार्टनर की डीप फीलिंग्स में आपके पार्टनर हालांकि छिछोरे वाले इंसान नहीं है, छिछोरीपंती जो लोग करते हैं ना वो नहीं है, काफ़ी मैच्योर पर्सन है। एज गैप आप दोनों के बीच में हो सकता है और ये पर्सन एक फादर वाली एनर्जी रखते हैं, यानी कि फादर वाली क्वालिटीज़ हैं इनके अंदर, यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी है, प्यार भी है, लेकिन प्यार को दिखाना नहीं है आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर, आपने फील किया होगा कि आपके पार्टनर जल्दी कुछ सवालों के जवाब नहीं देना पसंद करते हैं, ज़्यादातर ये पर्सन चुप रहना पसंद करते हैं। ये एनर्जी मुझे ज़्यादा दिखाई दे रही है, ठीक है, ओके। मुझे ये भी फील होता है कि आपके कार्ड्स में काफ़ी क्लियरली दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में बहुत इमोशंस हैं, बहुत फीलिंग्स हैं। साथ ही साथ मुझे ऐसा लगता है कि आपका और आपके पार्टनर के बीच का जो प्यार है वो कहीं ना कहीं होता है ना कि स्ट्रगल कर रहा है। आपके पार्टनर की DEEP FEELINGS में दिख रहा है कि पर्सन को आपसे अपने दिल की बातें अभी तो फ़िलहाल नहीं कहनी है। ये पर्सन चाहते हैं कि इनके चुप रहे रहे आप इनके मन की बात, इनके दिल की बात आप समझो। ज़रूरी नहीं है कि ये हर शब्द आपसे कहेंगे, ये पर्सन आपसे हर शब्द बोलेंगे तो ही आप समझोगे। नो, है ना, नो। इस पर्सन की फीलिंग्स ऐसी है कि नहीं, तुम्हें मुझसे ऐसे नहीं, तुम्हें मुझसे आ, ये एक होता है ना कि एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए कि मैं हर चीज़ हर चीज़ तुम्हें बोल के बताऊंगा या बताऊंगी, तुम्हें समझना होगा, ठीक है। सो यस, मुझे ये एनर्जी दिख रही है, समझना होगा, ये वाली एनर्जी काफ़ी ज़्यादा दिख रही है मुझे। ओके, सो यहाँ पे DEEP FEELINGS में ये भी कार्ड निकल के आए हैं कि ये पर्सन आपको भुला नहीं पाते हैं, बिल्कुल भी नहीं। और ये पर्सन कैसे भूल जाएंगे, कैसे भुला देंगे आपको? नो, ये पर्सन नहीं भूल सकते, ये पर्सन आपको बिल्कुल भी नहीं भूल सकते हैं। ये पर्सन की फीलिंग्स में है कि नहीं, मैं तुम्हें कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें नहीं भुला सकता या नहीं भुला सकती। ये पर्सन ये पर्सन ने कभी भी किसी की रिस्पेक्ट नहीं की, कभी भी किसी की रिस्पेक्ट नहीं की। जितनी रिस्पेक्ट आपकी की है या जितनी वैल्यू आपको दिया है इस पर्सन ने, उतनी वैल्यू कभी भी किसी को नहीं दिया इस पर्सन ने। इस पर्सन ने बहुत जो है आपकी रिस्पेक्ट की है, आपको रिस्पेक्ट दिया है। और कहीं ना कहीं मुझे दिख रहा है कि आपके कुछ बोले गए वर्ड्स आपके पार्टनर को लगता है कि आपने वो वर्ड्स या आपने वो चीज़ें झूठ बोली हैं, आपने वो जितनी भी चीज़ें बोली हैं वो झूठ बोली हैं, आपने जो है इनसे सच बोला ही नहीं है, ठीक है। सो यस, आपके पार्टनर सच और झूठ बड़े आसानी से पकड़ लेते हैं, इनकी एनर्जी में दिख रहा है। बहुत ही आसानी से आपके सच को झूठ को ये पर्सन वेरीफाई कर लेते हैं कि हाँ आप इनसे सच कह रहे हो या झूठ कह रहे हो। मुझ ओके, ये जो एनर्जी है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है और मुझे ये भी दिख रहा है कि ये जो पर्सन है कह रहे हैं कि ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं कि ये पर्सन को पता है होता है कि आप कब झूठ बोल रहे हो, कब सच बोल रहे हो। ये पर्सन को टोटली पता होता है। ये पर्सन की डीप एनर्जी में देखूँ तो ये पर्सन को हर एक चीज़ पता चल जाता है, यानी कि आपका कब लड़ने का मूड है या कब प्यार जताने का या प्यार दिखाने का, ये वाली एनर्जी मुझे दिख रही है आपके कार्ड्स में। आपके पार्टनर को आपके साथ पूरी जन्नत महसूस होती है, पूरी दुनिया महसूस होती है और ये भी दिखता है जैसे कि आपके साथ जुड़ करके आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि हम दोनों कितना एक दूसरे से कनेक्ट हो गए हैं। आपको अपनी पूरी दुनिया मानना कहीं ना कहीं एक होता है ना कि हाँ आपको अपनी पूरी दुनिया मानना, एक लाइफ में वो क्लैरिटी लाना, सो वो एनर्जी मुझे दिख रही है आपके पार्टनर के अंदर। आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी फोकस्ड हैं, काफ़ी फोकस होते हुए दिख रहे हैं ये पर्सन। और मुझे ये भी फील होता है कि यस, आपके पार्टनर आपके लिए एडजस्ट करना चाहते हैं, आपके लिए हर एक चीज़ करना चाहते हैं। मतलब एक होता है ना कि आपको अपनी दुनिया मान करके चलना चाहते हैं आपके पार्टनर, आपको अपनी दुनिया मानते हैं आपके पार्टनर, ठीक है ना। यहाँ पे काफ़ी क्लियरली दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर द वर्ल्ड की एनर्जी में है। द वर्ल्ड की एनर्जी काफ़ी क्लियर बता रही है कि यस, आपके पार्टनर को मतलब ये पर्सन शो करे या ना करे, बट आप इनके दिल में एकदम गहराई में आ, हो, एकदम होता है ना जैसे कि गहरा है हमारा और आपका रिश्ता जो है ना इतना गहरा है कि इस गहराई में हर कोई तो नहीं पहुंच सकता। यानी कि इतना ज़्यादा आप दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो ना, आपके पार्टनर को पता है कि आप किस हद तक इनसे प्यार करते हो, किस हद तक आप इनसे जुड़े हुए हो। I have ego problems, okay, I see as you my soulmate. I decided to text you but then I just can't. Hmm, समझ रहे हो ना आप लोग? और बॉटम ऑफ द डेक देख लो क्या आया है, I want to marry you, है ना। क्या बात है, बहुत प्यारे कार्ड्स आए हैं आपके आज। तो यहाँ पे डीप इमोशंस में काफ़ी क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर के पास ईगो है। ये पर्सन खुद कह रहे हैं कि यार मैं बहुत ईगोइस्टिक हूँ, बहुत ईगो प्रॉब्लम है मुझे, मुझे बहुत ईगो प्रॉब्लम है, शायद तुम्हें पता नहीं है। <laughs> ये पर्सन यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि इनका ईगो इशू इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है कि ये पर्सन अपने ईगो को छोड़ के कुछ और नहीं देखते हैं, कुछ भी नहीं देख पाते हैं। ये पर्सन अपने ईगो को छोड़ करके एक होता है ना कि सामना करना नहीं हो पाता इनसे, नहीं कर पाते हैं ये पर्सन। ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है। ईगो प्रॉब्लम है और ये दिख रहा है कि ये पर्सन आपको अपने soulmate के जैसे देखते हैं, आपको एज अ soulmate ये पर्सन मानते हैं, आपको मानते हैं कि आप इनके शरीर का वो आधा हिस्सा हो, है ना। तो यस, आप दोनों एक दूसरे के सोलमेट्स हैं, एक दूसरे के सोलमेट्स वाली एनर्जी दिख रही है, सोल कनेक्शन दिख रहा है मुझे। आपके पार्टनर आपके लिए एक सोल कनेक्शन फील करते हैं, soulmate फील करते हैं आपको, है ना। और यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन कई बार जब बातें नहीं होती हैं आप दोनों के बीच में या अभी भी नहीं हो रही हैं, तो ये पर्सन का दिखता है जैसे ये पर्सन आपको कॉल या मैसेज करने के बारे में सोचते हैं, है ना। लेकिन क्या होता है कि ये पर्सन कर नहीं पाते हैं। ये पर्सन करने को सेलफोन उठाते हैं, टाइप भी कर लेते हैं, लेकिन जब सेंड करने की बारी आती है टेक्स्ट को डिलीट कर देते हैं ये पर्सन, ठीक है। सो यस, मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन को आपकी याद बहुत आती है, याद सताए, है ना, आपके पार्टनर को आपकी ऐसी एनर्जी दिख रही है। आपकी याद बहुत सताती है आपके पार्टनर को, नो डाउट, यादें बहुत हैं, है ना। यादें इतनी ज़्यादा हैं कि मतलब हद से ज़्यादा, कहते हैं ना कि हद से भी ज़्यादा तुम किसी से प्यार नहीं करना, तो वो वाली एनर्जी है। आपके पार्टनर आपसे मैरिज करना चाहते हैं, ठीक। मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन आपसे शादी करना चाहते हैं, इनकी डीप डिज़ायर्स में है, इनकी डीप इमोशंस में है कि ये पर्सन की आपके साथ शादी हो, चाहे आप दोनों मैरिड हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन फिर भी आपके पार्टनर आपसे ही मैरिज करना चाहते हैं, ऐसी एनर्जी दिख रही है मुझे। किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी के साथ मुझे देखो यहाँ पे ये भी फील होता है कि आपके जो पार्टनर है ना, देखो रुपए पैसे की हर किसी के लाइफ में वैल्यू है, है ना। और हर कोई चाहता है कि मैं अपने जो है फाइनेंशियल कंडीशन को सही करूं, मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम को सही करूं, मनी रिलेटेड इश्यूज चल रहे हैं तो उसको सबसे पहले सही करना ज़रूरी है और लव लाइफ को बाद में देखना ज़रूरी है। आपके पार्टनर की वही एनर्जी है कि ये पर्सन अपनी लव लाइफ को पहले जो है ना ना देख करके बाद में देखते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे ये पर्सन को पता है कि आपके आने से इनकी ज़िंदगी में जो वैल्यू इनकी होती है ना, सच में वाओ क्या बात है। आप एज अ लक्ष्मी इस पर्सन की लाइफ में आते हो, एज अ लक्ष्मी आपको कभी इस पर्सन ने बोला नहीं होगा, लेकिन आप जब जब इनकी लाइफ में आए हो तब तक इस पर्सन की लाइफ में ग्रोथ आई है। आपने खुद देखा होगा ऑर्डर रिसीव नहीं होते थे इनको तो ऑर्डर रिसीव होने स्टार्ट हो जाते थे। ऑर्डर जो है ना यहाँ पे दिख रहा है कि ऑर्डर के जैसे होता है ना कि हाँ ऑर्डर हमें रिसीव होता है ना, तो क्या होता है कि हम खुद भी देख लेते हैं कि हाँ हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, हमारे लिए कौन सही है कौन नहीं सही है, ठीक है। तो यस, वो चीज़ें भी दिख रही हैं मुझे। लाइफ में थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रहा है, लेकिन हाँ आपके पार्टनर की डीप इमोशंस, DEEP FEELINGS में दिख रहा है कि ये पर्सन आपकी वैल्यू काफ़ी करते हैं। ये पर्सन तो मन ही मन जानते हैं कि आप इनके लिए कितने लकी हो, कितना ज़्यादा लक है, आप कितना ज़्यादा लक लेकर के आते हो इनकी लाइफ में। I hate you, I am not coming back, ओहो, I am helpless that you will never come back to me. Hmm, so ये मुझे लगता है आपके वर्ड्स हैं जो कि आपके पार्टनर के कानों में गूंजते रहते हैं। यस, ये जो पर्सन है ना आपके, ये पर्सन के कानों में गूंजते हैं। आपने शायद इनको I hate you कहा है और आपने इनको बोला भी है कि मैं तुम्हारी लाइफ में कभी वापस नहीं आऊँगी या कभी मुड़ के नहीं देखूँगी, या इस पर्सन ने कहा होगा और आपको आपके दिमाग में चल रहा हो कि उसने तो ये कहा था, फिर उसके ये थॉट्स कैसे हो गए। सो देखो मैसेज यूनिवर्स का क्या देते हैं, आपके मन की बातें निकाल के यहाँ रख देते हैं वो। ये जो पर्सन है आपसे आपके लिए एकदम डीप इमोशंस फीलिंग्स रखते हैं और देख लो यहाँ पे ये पर्सन आपके बगैर बहुत अकेले हो गए हैं। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी हेल्पलेस हो गए हैं। क्यों? क्योंकि आपके वापस ना आने के कारण से इनको बहुत तकलीफ़ है, बहुत पेन हो रहा है अंदर ही अंदर, जैसे कि जलन की भावना या कहे तो अंदर ही अंदर जैसे दर्द की भावना, वो वाली फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही हैं। ऐसा फील हो रहा है मुझे कि आपके पार्टनर आपके साथ वापस आना चाहते हैं, आपको अपनी ज़िंदगी में कम बैक करना चाहते हैं। कम बैक, यस, आपके पार्टनर चाहते हैं कि आप वापस आ जाओ, आपके जो बोले वर्ड्स हैं ये इसके ऊपर आप ना अड़ो, है ना। यानी कि चाहते हैं टोटली कि आप इनकी ज़िंदगी में आ जाओ बस, और कुछ नहीं, है ना। और कुछ भी तो नहीं चाहिए, बस चाहिए तो बस इतना ही कि आप इनकी ज़िंदगी में वापस आ जाओ और वो हैप्पीनेस, वो अबंडेंस, वो प्रॉस्पेरिटी इनकी लाइफ में ला दो जो ये डिज़र्व करते हैं। सो यस, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, काफ़ी क्लियर दिख रहा है, आपके पार्टनर के मैसेजेस काफ़ी क्लियर हैं कि ये पर्सन वापस आना चाहते हैं, कम बैक करना चाहते हैं आपकी लाइफ में। फोर ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी डिवाइन हमें गाइड करे। यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन की DEEP FEELINGS में ये भी दिख रहा है जैसे कि रात को सोने से पहले हर एक नाइट, हर एक नाइट आपके पार्टनर के पास हज़ारों की भीड़ क्यों ना हो, है ना, बट ये पर्सन आपके बारे में सोचते हैं। लोगों से दूर, लोगों से नो कांटेक्ट, लोगों से कोई लेना देना नहीं, कौन क्या कहता है कौन क्या नहीं कहता है, कुछ नहीं सुनना है। आपके पार्टनर को आपके ऊपर ट्रस्ट है, आपके पार्टनर को आपके ऊपर क्लैरिटी है, बस इतना काफ़ी है। इस रिश्ते में मरहम की ज़रूरत है अभी, और ये पर्सन मरहम लगाने के लिए ये पर्सन मैनिफेस्टेशन की टेक्निक को यूज़ करते हुए दिख रहे हैं। मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं आपके पार्टनर स्ट्रांगली, ये पर्सन मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको। मैनिफेस्टेशन की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा दिख रही है, मैनिफेस्ट करते हुए दिख रहे हैं ये पर्सन। मैनिफेस्ट करते हुए इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं आपको लेकर के इस पर्सन के अंदर वो फीलिंग्स, वो इमोशंस, या वो एक कहते हैं ना कि जैसे कि लाइफ में परिवर्तन लाना। सो यस, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है। You are, your beautiful face is always on my mind, I और observe with your pictures. Yes, देख लो यहाँ पे आपका जो खूबसूरत चेहरा है ना, आपके पार्टनर की आंखों में है, आपके पार्टनर के माइंड में है, आपके पार्टनर के दिल दिमाग में आपका चेहरा बसा हुआ है। और ये पर्सन हमेशा रात को सोने से पहले आपको विजुअलाइज करते हैं। आपके पार्टनर आपको हमेशा याद करते हैं क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपसे जुड़ी हुई कुछ बातें ज़रूर हैं जो कि इनके दिल पे लगी हैं। यस, इस पर्सन के दिल पे ज़रूर लगी हैं, जिससे ये पर्सन काफ़ी डिसअपॉइंट है कि आपने ऐसा क्यों बोल दिया है, आपने ऐसा क्यों कर दिया, ऐसा नहीं करना चाहिए था। और जो वर्ड्स आपने बोले हैं, जो कटु वर्ड्स आपने बोले हैं, जिसकी वजह से आपके पार्टनर रोने भी लगे हैं, बहुत रोए हैं आपके पार्टनर। इनके अंदर वो रोने वाली एनर्जी दिख रही है, वो तड़प दिख रहा है, वो एक बेचैनी दिख रही है कि ये क्या हो गया है मुझे, ये क्यों हो गया है मुझे, क्या रीज़न है, क्यों हो रहा है ये मेरे साथ। कहीं ना कहीं ये पर्सन बहुत तकलीफ़ में रहे हैं, काफ़ी डिसअपॉइंट हुए हैं आपसे। कहीं कहीं ना कहीं इनके अंदर जो डिसअपॉइंटमेंट है आपके पार्टनर के अंदर मुझे काफ़ी ज़्यादा दिख रही है। आपके पार्टनर के अंदर काफ़ी डिसअपॉइंटमेंट है और काफ़ी परेशान मुझे नज़र आ रहे हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर के अंदर दिख रहा है मुझे कि यस, ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको लेकर के, अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के सीरियस है। यस, मुझे ऐसा दिख रहा है आपके कार्ड्स में, ठीक ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन कहीं ना कहीं आपकी बातें इनके दिल पे ज़रूर लगी हैं और ये पर्सन दर्द में है, तकलीफ़ में है, तन्हाई में है, ये दिख रहा है मुझे। Okay, I am falling out of love with you. Okay, eight of pentacles, you are my last thought before sleep. Okay, and I try to copy you. Hmm, ये पर्सन के DEEP FEELINGS ये भी हैं कि ये पर्सन ज़ोरदार मेहनत कर रहे हैं अपने करियर में, अपने लाइफ में, अपने आ, कहते हैं ना कि स्ट्रगल कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं। और ये पर्सन का है, मन है कि आपके साथ जो रिश्ता है ना उसको निभाया जाए या उसको उस रिश्ते के ऊपर फोकस किया जाए, ठीक है। सो यस, आप इतनी खूबसूरत हो, इतने खूबसूरत हो कि ये पर्सन जो है ना आपकी खूबसूरती की मतलब खूबसूरती की तारीफ़ में, तारीफ़ों में पुल बांध देंगे ये पर्सन, <laughs> ऐसा मुझे दिख रहा है। आपके पार्टनर कहीं ना कहीं इस रिश्ते को लेकर के काफ़ी फोकस्ड हैं, काफ़ी ज़्यादा फोकस करते हुए दिख रहे हैं और कहीं ना कहीं ये जो रिश्ता है आपके पार्टनर को अट्रैक्ट इसलिए भी करता है क्योंकि मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये पर्सन ने आपसे ट्रू लव किया है। ये पर्सन ट्रू लव ही करना जानता है, ये पर्सन को फेक लव नहीं करना आता है, या ये पर्सन कहीं किसी को यूज़ करना नहीं जानता है। इतना ज़्यादा लॉयल पर्सन होता है ना एम्परर का कार्ड, इतना ज़्यादा लॉयल्टी होती है इसके अंदर कि उसकी कोई हद नहीं है, ठीक है। जस्टिस प्रिय ये पर्सन होता है, तो वैसे ही आपके पार्टनर भी हैं। ये पर्सन जो है ना यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन जो है ना आपके प्यार में इस कदर गिरे हैं, इस कदर गिरे हैं कि मतलब क्या ही कहें, है ना। होता है ना कि आपके लिए हम कुछ भी कर गुजर जाएंगे, किसी को भी छोड़ देंगे, अब हमारे लिए आप इम्पॉर्टेंट हो, कोई और इम्पॉर्टेंट नहीं है, ये वाला प्यार है, ठीक है। ये पर्सन के सोने का आखिरी जो है, आखिरी जो आ, आ, सोच होता है ना वो आप हैं, ठीक है। आखिरी सोच जो है ना वो आप हैं, ठीक। यहाँ पे दिख रहा है कि सोने से पहले का आखिरी सोच आप हैं। और यहाँ पे मुझे ये भी फील होता है कि ये पर्सन, ये पर्सन ये भी चाहते हैं कि आप जिस तरीके से इग्नोर करते हो या आप जिस तरीके से बदल गए हो या आपने अपने लाइफ में आने का जो रास्ता इनका ब्लॉक कर दिया है, है ना, ये पर्सन कॉपी करते हैं कि काश मैं भी उसके जैसा हो जाता, हार्ड वाला, मतलब एकदम जो है मेरे दिल पे कोई फ़र्क ना पड़ता या मैं इसके लिए रोता नहीं, तड़पता नहीं या तड़पती नहीं, ऐसी वाली एनर्जी दिख रही है। ये पर्सन बनना चाहते हैं आपके जैसे, लेकिन बन नहीं पाते हैं, ठीक है। सो यस, मुझे दिख रहा है ये पर्सन ये भी है कि इनके दिल में ये भी हमेशा चलता रहता है, INKI DEEP FEELINGS में काफ़ी क्लियर है कि आपसे दूरियों को ये पर्सन बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। ये पर्सन दूरियों को बर्दाश्त कर ही नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि आपसे रिलेटेड इतनी ज़्यादा नज़दीकी है ना, आपसे इतनी ज़्यादा नज़दीकी है कि ये पर्सन उस नज़दीकी को लेकर के काफ़ी सीरियस है, उस नज़दीकी को लेकर के काफ़ी सीरियसनेस मुझे दिख रही है। और साथ ही साथ मुझे ऐसा भी फील होता है कि आपके पार्टनर कहीं ना कहीं आपको, है ना, अपने ज़िंदगी में लाने के लिए बेचैन है, बहुत बेचैन है। ये पर्सन की एनर्जी में काफ़ी क्लियरली दिख रहा है कि यस, ये जो पर्सन है काफ़ी बेचैन है, काफ़ी बेचैन होती हुई दिख रही है एनर्जी, काफ़ी बेचैनी दिख रही है। मुझे ऐसा लगता है कि यस, ये जो पर्सन है ना आपके साथ, आपके साथ एक होता है ना कि दिल का कनेक्शन है, है ना। सो यस, मुझे दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है कि जो पर्सन है, ओहो, मुझे लगता है कि आपने बहुत बहुत बुरे मतलब वर्ड्स का यूज़ किया है। तभी आपके पार्टनर दिख रहा है कि ये कहते हुए दिख रहे हैं, ये पर्सन की आंखों में आंसू हैं और कहते हुए दिख रहे हैं कि तुमने जब लास्ट मेरे से ऐसे बात करी ना, मैंने अपने चारों तरफ एक वॉल क्रिएट कर दी कि मैं अब नहीं टूटूंगा या नहीं टूटूंगी, है ना, मुझे कोई नहीं तोड़ सकता, ठीक है। ये पर्सन ने अपने आप को इतना ज़्यादा जो है बांध लिया है, आ, कहीं ना कहीं ऐसा लगता है जैसे कि आपसे, आ, आपसे दूर जा कर के इस पर्सन को मतलब अच्छा तो नहीं लग रहा है, लेकिन हाँ ये पर्सन आपसे नज़, आपके नज़दीक भी नहीं आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन को लगता है कि अगर ये पर्सन नज़दीक आ गए हैं आपके तो आप इनकी कदर नहीं करेंगे, कदर नहीं करेंगे। हालांकि इस पर्सन ने आपके बारे में अपनी फैमिली से भी बोल रखा है, ठीक है, आ, इस इस पर्सन ने अपनी फैमिली से भी बात की है कि हाँ एक लड़का है या एक लड़की है जिससे मैं प्यार करता हूँ और उसे से शादी करना चाहता हूँ या चाहती हूँ, ठीक है। लेकिन आपसे वही बोलना नहीं दिख रहा मुझे। यहाँ पे दिख रहा है कि पर्सन जो है ना, इस पर्सन की विश है कि आप इनसे बात करो, है ना। और ये जो पर्सन है आपकी स्मेल को मिस करते हैं, बहुत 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 मिस करते हैं ये पर्सन आपके स्मेल को। आपकी परफ्यूम हो या आप इत्र का यूज़ करते हो, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आप यूज़ करते हो और वो जो है ना, वो जो है ना इनके दिल दिमाग से निकल नहीं पाता है वो खुशबू। वो एक होता है ना कि हाँ आ, मेरा उसके साथ जो कनेक्शन है एक डीप कनेक्शन होता है, तभी ये सारी चीज़ें हम फील कर पाते हैं। सो से सेम सेम एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियरली दिख रही है। यस, आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा थॉट्स रखते हैं, काफ़ी DEEP FEELINGS हैं, काफ़ी डीप इमोशंस हैं इनके। ओवरऑल रीडिंग में मुझे ये दिखा है। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है। सो गाइस, अगर आप इसी तरीके से रीडिंग चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जो कि आप लोग नहीं करते हैं। पता नहीं आप लोग जो है क्यों सब्सक्राइब नहीं करते हैं, don't know, but मैं अपना फुल एफर्ट डालती हूँ। चाहे आप लोग वीडियो देखते हैं नहीं देखते हैं वो अलग की बात है, चाहे आप लोग पॉजिटिव रहते हैं या दूसरों को ये पॉजिटिव करते हैं, मुझे नहीं पता, बट मैं जो है ना अपनी तरफ से ट्राई करती हूँ कि आप पॉजिटिव रहें, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आएँ और मेरे जो व्यूवर्स हैं, मेरे जो क्लाइंट्स हैं, मेरे जो आ, मेरे जो आ, इस चैनल पर के सब्सक्राइबर्स हैं वो खुश रहें। मैं उनके लिए हमेशा ब्लेसिंग्स जो है ना हर वीक में ब्लेसिंग्स क्रिएट करती हूँ और उसमें जो है आप सबका नाम जो लोग लिस्ट में है उनका नाम तो लेती हूँ देती हूँ, ठीक है। तो सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप भी उस लिस्ट में शामिल होना चाहते हैं, हमारी फैमिली मेम्बर में शामिल होना चाहते हैं तो। और एक अनाउंसमेंट और है, क्या है वो? सो, ये है कि अगर आप चाहते हैं कि मैं आपका मोबाइल नंबर चेक करूं कि आपका मोबाइल नंबर आपके लिए सूटेबल है कि नहीं है, आपका मोबाइल नंबर आपके लिए कहाँ से ख़राब है, आपको क्या-क्या दिक्कत दे रहा है, क्या प्रॉब्लम दे रहा है लाइफ में, अगर रिलेशनशिप ठीक नहीं हो रहा है तो आपके नंबर में प्रॉब्लम है क्या? अगर नंबर को सही कर दिया जाए तो आपका रिलेशनशिप प्रॉब्लम सही हो जाएगा। अगर आपको मनी से प्रॉब्लम आ रही है, आपने जो है कर्ज ले लिया है, बैंक से लोन ले लिया है या कर्जा ले लिया है, वो जो है ना आपका लोन ख़त्म ही नहीं हो रहा है, किसी का कर्ज है उसका ख़त्म ही नहीं हो रहा है कर्ज, है ना, तो वो क्या है, वो आपके ऊपर एक भार है जिसको आप ख़त्म कर सकते हो। आप अपने नंबर को चेंज करवाओ, आप मुझसे रेमेडी लो, ठीक है। और साथ ही साथ आपके लव रिलेशनशिप के साथ साथ आपके जो है आ, मैं कहूँगी कि लव रिलेशनशिप के साथ साथ अगर मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है आपको, करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, तो भी आपको नंबर चेंज करना चाहिए। क्या होता है कि जॉब का जॉब अगर हम कहीं जाते हैं इंटरव्यू देने तो हमें कहाँ कॉल आता है? हमारे नंबर पे। और हमारे नंबर कहाँ होते हैं? हमारे नंबर होते हैं हमारे जो इंटरव्यू लेते हैं उसके पास। अब उसके पास हमारा नंबर है और वो नंबर ही ख़राब है, वो नंबर ही नेगेटिव है, तो वो कैसे सही करेगा, है ना, कहीं कैसे वर्क करेगा। होता है ना कि कहीं जाने की इच्छा नहीं होती, लेकिन अचानक हमारा मूड चेंज हो जाता है कि नहीं यार चलो कोई बात नहीं, चलो हम चलते हैं, ठीक है। तो ये वाली एनर्जी होती है क्या, नंबर। ये सारे नंबर अट्रैक्ट करते हैं। आप अपने हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ को सही कर सकते हो नंबर के, अपने मोबाइल नंबर के वजह से, ठीक है। रिलेशनशिप प्रॉब्लम को हील कर सकते हो, ख़त्म कर सकते हो, रिलेशनशिप अच्छा कर सकते हो अपने सिर्फ मोबाइल नंबर से, ठीक है। साथ ही साथ आप अपने आप में ग्रोथ ला सकते हो, अपने मनी मनी रिलेटेड इश्यूज़ है, ठीक है, आपके ऊपर बर्डन है, लोन है, है ना, ख़त्म नहीं हो रहा है, या मनी नहीं आ रही है, स्टक हो गया है मनी लाइफ में, ठीक, तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं मोबाइल नंबर बदलने का, या मोबाइल नंबर के बारे में आप जानिए कि हाँ कहीं आपके मोबाइल नंबर से आपको परेशानी तो नहीं आ रही है, ठीक है, क्योंकि जीवन में परेशानी तो है। जो मेन है हमारा कम्युनिकेशन का सिस्टम वो तो मोबाइल ही है ना। हम कहीं दूर बैठे मोबाइल नंबर से बात करते रहते हैं तो वो नंबर ही हमारे जो है ना, वो नंबर ही हमारे लिए वर्क करता है, काफ़ी एक्टिव होता है वो नंबर। उस नंबर को हमने अपने लाइफ में एक्टिव कर रखा होता है, तो वो नंबर को अगर हम सही नंबर को एक्टिव कर लेंगे तो क्या होगा, हमें सही रिजल्ट देगा। अगर हम नेगेटिव नंबर को एक्टिव करेंगे तो हमें नेगेटिव रिजल्ट देगा, है ना। तो ये आपका नंबर सही है कि गलत है, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, इसका रिस्पॉन्स जाना है तो उसके लिए भी आप जो है मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है। साथ ही साथ इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगी कि आपको कौन सा वॉलपेपर लगाना चाहिए अपने मोबाइल में, किस प्रॉब्लम के लिए। अगर जॉब से रिलेटेड प्रॉब्लम है, लव से रिलेटेड प्रॉब्लम है, फैमिली से रिलेटेड प्रॉब्लम है, मैरिड लाइफ से रिलेटेड प्रॉब्लम है, कौन सा नंबर आपको यूज़ करना चाहिए, कैसा नंबर यूज़ करना चाहिए आपको। साथ ही साथ आपका वॉलपेपर, आपको वॉलपेपर मैं जो है ये करूँगी, रिकमेंड करूँगी कि आप ऐसा वॉलपेपर लगाओ, ठीक है। ये सारी चीज़ पीडीएफ फाइल में मिलेंगी आपको, पीडीएफ फाइल में मिलेंगी, ओके। और आपके जो आपके जो दशा है, महादशा, यानी कि आपकी कुंडली, कुंडली का प्रिडिक्शन, यानी कि आपका लाइफ इस साल से अगले कुछ सालों तक कैसा रहेगा, आप क्या-क्या करने वाले हो, आप में क्या-क्या चेंजेस आएंगे, आपका करियर, आपकी लव लाइफ, आपके मैरिड लाइफ में क्या कुछ ऐसा हो सकता है, ठीक है, जो कि आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। पॉजिटिव होगा कि निगेटिव होगा, डरने की ज़रूरत है कि नहीं है, वो सारी चीज़ें मैं आपको प्रिडिक्ट करके दूंगी आपके मोबाइल नंबर से, ठीक है। सो अगर आप चाहते हैं ऐसा ही कुछ मैजिकल जो कि आपके लव रिलेशनशिप को भी सही करे, आपके हेल्थ रिलेटेड इश्यूज को भी सही करे, साथ ही साथ कोर्ट कचहरी का भी टेंशन है आपको तो भी सही हो, है ना। मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है, लव लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है तो भी सही हो। साथ ही साथ आपके मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, मनी से रिलेटेड यानी कि मनी स्टक हो गई है या मनी आपने कर्जा ले लिया है, उसको सही किया जा सकता है। साथ ही साथ अगर आप चाहते हैं कि आपका जॉब लग जाए, आप जॉब इंटरव्यू में जाते हो और आपका सिलेक्शन हो जाए, तो उसके लिए मैं कुछ स्विच वर्ड्स दूंगी, कुछ चैंटिंग करने के लिए दूंगी, जो कि चैंटिंग करोगे आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा, काफ़ी अच्छा फ़ायदा होगा। अगर आप चाहते हैं ना इन सारी रेमेडीज़ को लेना, आज ही बुक करवाइए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर अवेलेबल है। अगर आप इंटरव्यू में जाना चाहते हैं, इंटरव्यू देना है आपको और वहाँ पे सिलेक्शन नहीं हो रहा है या आपको वहाँ से कोई लेटर नहीं आ रहा है, इंटरव्यू दिया है लेकिन कॉल नहीं आ रही है, सो यस उसके लिए भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं मुझसे, ठीक है। वो सारी चीज़ें मैं आपको गाइड करूँगी, कैसे मिलेगी, कब मिलेगी, कहाँ मिलेंगी, कब आएगा, कौन सा वर्ड हम यूज़ करें जिससे हमारी अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं, ठीक। तो आप जो चाहते हैं वो आपको मिलेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हैं ऐसी कुछ चीज़ें, मिरेकल्स देखना अपनी लाइफ में, सही है, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर अवेलेबल है, वहाँ पे कांटेक्ट कीजिए और मुझसे अपने लाइफ के रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। क्वेश्चंस क्या, मैं आपको एक पीडीएफ फाइल दूंगी जिसमें सब कुछ लिखा रहेगा, सब कुछ प्रिडिक्ट करके मैं उसमें डालूंगी आपके लाइफ में कब क्या होगा, क्या कुछ होने वाला है, या किस सिचुएशन में आप रहोगे, किस सिचुएशन को आपने फेस किया है, पास्ट की बातें भी है ना आपकी उसमें लिखा रहेगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ चाहते हो मैजिकल, जिससे आपके एक छोटे से अमाउंट को दे करके, आप पे करके आप अपनी लाइफ की पूरी लाइफ के बारे में जान जाओ। सो यस, आप जो है यहाँ पे जान सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं अपने मोबाइल नंबर को चेंज करना, अब पता नहीं है कि हम मोबाइल नंबर दूसरा चेंज करें तो कहीं वो भी गड़बड़ हो जाए, तो डरने की कोई बात नहीं है, मैं हूँ आपके साथ। आप मुझसे मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हैं तो मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए भी अपॉइंटमेंट बुक करवाइए कि हाँ आपको कौन सा मोबाइल नंबर लेना चाहिए, कौन सा मोबाइल नंबर लेना चाहिए, क्या-क्या नंबर्स उसमें होने चाहिए आपके, अ, जो है, अ, ज़रूरत के अनुसार से। आपको जैसे कि मैरिड लाइफ में आ रही प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो आप कैसा नंबर लेना चाहिए, आपके प्रिडिक्शन, हर एक प्रिडिक्शन मैं निकालूंगी और तब मैं आपको बताऊंगी कि आपको यही मोबाइल नंबर लेना चाहिए, ऐसा मोबाइल नंबर लेना चाहिए, ये ये नंबर्स होने चाहिए उसमें, ठीक है, ताकि आपकी ज़िंदगी में ये जो है आप जो चाहते हो वो आप अचीव कर पाओ, ठीक है। तो अगर आप ऐसा ही कुछ चाहते हैं तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। स्क्रीन में नहीं, स्क्रीन पर नंबर नहीं दिख रहा है आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर मिल जाएगा आपको मेरा, ठीक है, वहाँ से कांटेक्ट कीजिए, मैं आपकी हेल्प ज़रूर करूँगी, ठीक है। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye, take care, I love you all.